आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं पूर्वा त्रिवेदी। पहले मुख्य समाचार। प्रदेश में मतदाता सूचियों की जाँच के लिए चुनाव आयोग ने दो दलों का गठन किया। जाँच दल आज सिवनी मालवा और होशंगाबाद क्षेत्रों का दौरा करेंगे। प्रदेश में अगले महीने गरीब परिवारों के बच्चों के स्कूल फीस भरने के लिए चलाया जाएगा अभियान। प्रदेश में किसान आंदोलन जारी, कांग्रेस ने शांतिपूर्ण प्रदर्शन के दमन का आरोप लगाया। और प्रदेश में 19 सूत्रीय मांगों को लेकर वनकर्मियों की हड़ताल जारी। अब समाचार विस्तार से। निर्वाचन आयोग ने मध्य प्रदेश के भोपाल और नर्मदापुरम यानी होशंगाबाद में मतदाता सूची के कथित धांधली की शिकायत पर जाँच के लिए दो टीमों के गठन का आदेश दिया है। भोपाल के लिए गठित आयोग की टीम नरेला और भोजपुर विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों का दौरा करेंगी, जबकि नर्मदापुरम के लिए गठित टीम सिवनी मालवा और होशंगाबाद विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों का दौरा करेंगी। ये दोनों टीमें आज संबंधित निर्वाचन क्षेत्रों में पहुंचेंगी और सात जून तक निर्वाचन आयोग को अपनी अंतिम रिपोर्ट सौंपेंगी। इससे पहले पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ के नेतृत्व में एक शिष्टमंडल ने नई दिल्ली में आयोग से मुलाकात कर मतदाता सूची में अनियमितताओं के संबंध में कागजात सौंपे। श्री कमलनाथ ने संवाददाताओं को बताया कि सूची में 60 लाख फर्जी मतदाता जुड़ गए हैं और चुनाव पैनल को उन अधिकारियों पर कार्रवाई करनी चाहिए जो सूची तैयार करने में शामिल रहे हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि अगले महीने से मुख्यमंत्री जन कल्याण योजना में पंजीकृत गरीब परिवारों के बच्चों की फीस भरने के लिए अभियान चलाया जाएगा। उन्होंने कल बालाघाट में असंगठित श्रमिक और तेंदूपत्ता संग्राहक सम्मेलन में कहा कि ये योजना गरीबी और अमीरी के बीच की खाई को समाप्त करने के लिए चलाई जा रही है। उन्होंने कहा कि गरीब परिवारों के बच्चों का भविष्य बर्बाद नहीं होने देंगे और पहली कक्षा से उच्च शिक्षा दिलाने तक पूरी फीस राज्य सरकार भरेगी। उन्होंने जरूरतमंद लोगों से इस योजना का पूरा लाभ उठाने की अपील की। श्री चौहान ने मंडला जिले के अंजनिया में तेंदूपत्ता संग्राहक सम्मेलन में राज्य स्तरीय आयरन और ऑडियोन आयोडीन युक्त वन्या प्लस डबल फोर्टिफाइड नमक वितरण योजना का ऑनलाइन शुभारंभ किया। मुख्यमंत्री ने बालाघाट में इकहत्तर हजार श्रमिकों को तेरह करोड़ बोनस राशि और मंडला और डिंडौरी जिले के तेंदूपत्ता श्रमिकों को पच्चीस करोड़ रुपए की बोनस राशि वितरित की।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान कल डिंडौरी जिले में बैगाचक के चांडा गाँव पहुँचे और उन्होंने आदिवासियों से संवाद कार्यक्रम में हिस्सा लिया। आदिवासी विकास कार्यक्रम के तहत चौपाल में उन्होंने विशेष पिछड़ी जनजाति बैगा सहित आदिवासी समुदाय को विकास की मुख्य धारा से जोड़ने के संबंध में चर्चा की। इस मौके पर उन्होंने स्थानीय भाषा में स्कूलों में पढ़ाई की जरूरत पर बल देते हुए बैगा शिक्षकों की भर्ती करने को कहा। श्री चौहान ने पढ़ाई के साथ ही स्वास्थ्य योजनाओं पर जोर देते हुए कुपोषण दूर करने की जरूरत बताई। उन्होंने चांडा में सात करोड़ की लागत से बैगा सांस्कृतिक केंद्र स्थापित करने की घोषणा की। राज्यपालों और उपराज्यपालों का दो दिन का सम्मेलन आज से नई दिल्ली में राष्ट्रपति भवन में शुरू हो रहा है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद इस सम्मेलन की अध्यक्षता करेंगे। सम्मेलन राष्ट्रपति के संबोधन के साथ आरंभ होगा। दूसरे सत्र में केंद्र सरकार की प्रमुख योजनाओं और आंतरिक सुरक्षा पर चर्चा होगी। राज्यपालों और उपराज्यपालों का ये उनचासवां सम्मेलन है, जिसके विभिन्न सत्रों में महत्वपूर्ण विषयों पर चर्चा होगी। इस सत्र के दौरान नीति आयोग के उपाध्यक्ष और मुख्य कार्यकारी अधिकारी तथा राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अपने अपने कार्यों की जानकारी देंगे। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, गृहमंत्री और विदेश मंत्री कल इस सम्मेलन के समापन सत्र को संबोधित करेंगे। प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री रुस्तम सिंह ने कल शिवपुरी जिले के खरेह में एक करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले हायर सेकेंडरी स्कूल भवन का शिलान्यास किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि जन कल्याण योजना के तहत असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों की बेहतरी और कल्याण के लिए इस वित्त वर्ष से कई योजनाएँ शुरू की गई हैं। इन योजनाओं के तहत पंजीकृत श्रमिकों को 13 जून को जनपद स्तर पर आयोजित कार्यक्रमों में लाभान्वित किया जाएगा। श्री सिंह ने प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत एक करोड़ तीस लाख रुपए की लागत से बनने वाली तीन किलोमीटर लंबाई की सड़क का भूमि पूजन भी किया। प्रादेशिक समाचार आकाशवाणी भोपाल से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारी website news on A I R dot N I C dot in पर लॉग इन करें। इसके अलावा प्रादेशिक समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कमलनाथ ने राज्य सरकार पर किसानों के शांतिपूर्ण आंदोलन का दमन करने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि किसानों पर फर्जी मुकदमे थोपे जा रहे हैं और उन्हें जेलों में डाला जा रहा है। श्री कमलनाथ ने कहा कि आंदोलन कर रहे किसानों को जगह जगह रोककर तलाशी ली जा रही है। इस बीच प्रदेश में विभिन्न किसान संगठनों का आंदोलन जारी है। राज्य के मालवा और निमाड़ अंचल में कल किसानों ने प्रदर्शन किया। कई क्षेत्रों में सब्जी मंडियों में आवक प्रभावित रही। दूध की आपूर्ति भी बंद रही। बैतूल में किसानों को भड़काने के आरोप में तीन लोगों के खिलाफ प्रतिबंधात्मक कार्रवाई की गई। प्रशासन द्वारा विशेष एहतियात बरता जा रहा है।
प्रदेश की कृषि उपज मंडियों में फसल बेचने आने वाले किसानों को पांच रुपए की न्यूनतम दर पर भोजन की थाली उपलब्ध करवाई जा रही है। राज्य कृषि विपणन बोर्ड द्वारा इसके लिए मंडियों को अनुदान राशि जारी की गई है। फसल बेचने जा रहे किसानों से सरकार द्वारा उपलब्ध कराई जा रही सुविधाओं का लाभ उठाने की अपील की गई है। किसानों की सुविधा के लिए कृषि उपज मंडियों में निर्मित किसान विश्राम भवनों में भी उनके रुकने की व्यवस्था की गई है। किसानों की सामाजिक सुरक्षा और कल्याण के लिए लागू की गई मुख्यमंत्री किसान जीवन कल्याण योजना के तहत अब तक तीन हजार से ज्यादा किसानों को तीस करोड़ रुपए की राशि अनुदान स्वरूप दी गई है। मंडियों में किसानों को उपज बेचने के लिए प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से लागू कृषि विपणन पुरस्कार योजना में पिछले चार वर्षों में लकी ड्रॉ के माध्यम से चुने गए एक हजार सात सौ से ज्यादा किसानों को पांच करोड़ रुपए के पुरस्कार वितरित किए गए हैं। मध्यप्रदेश वन कर्मचारी संघ और रेंज एसोसिएशन के आह्वान पर वन कर्मचारियों की 19 सूत्रीय मांगों को लेकर अनिश्चितकालीन हड़ताल जारी है। राजधानी भोपाल में कल आयोजित सभा में संघ के प्रांत अध्यक्ष निर्मल कुमार तिवारी सहित कई अन्य पदाधिकारियों ने कहा कि मंत्री और अधिकारियों ने पंद्रह दिन में मांगे पूरी करने का आश्वासन दिया है और जब तक मांगे पूरी नहीं होती हड़ताल जारी रहेगी। प्रदेश के विभिन्न स्थानों से वन कर्मियों के धरना प्रदर्शन के समाचार मिले हैं। अब कुछ समाचार संक्षेप में। मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना के तहत गुना जिले के बुजुर्ग नागरिकों से 5 जुलाई से 10 जुलाई तक प्रस्तावित पुरी की यात्रा के लिए 20 जून तक ऑनलाइन आवेदन बुलाए गए हैं। इसी योजना में भोपाल जिले के नागरिकों से 13 जून से होने वाली श्रवण बेलगोला की यात्रा के लिए आवेदन लेने की आज अंतिम तारीख है। मुरैना कलेक्टर भरत यादव ने कल जिला जेल और शहीद संग्रहालय का निरीक्षण कर अधिकारियों को जरूरी निर्देश दिए। सतना में कल पर्यावरण संरक्षण पर मैराथन दौड़ आयोजित की गई, जिसमें महापौर ममता पांडे ने हरी झंडी दिखाई। अनूपपुर में कल एक ट्रक से अवैध रूप से तस्करी कर ले जाए जा रहे 27 मवेशी छुड़ाए गए और दो लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया। और इंदौर जयपुर राजमार्ग पर आगर मालवा जिले में कल एक ट्रक और मोटरसाइकिल की टक्कर में दो युवकों की मृत्यु हो गई। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रदेश में मतदाता सूचियों की जांच के लिए चुनाव आयोग ने दो दलों का गठन किया। जांच दल आज सिवनी मालवा और होशंगाबाद क्षेत्रों का दौरा करेंगे। प्रदेश में अगले महीने गरीब परिवारों के बच्चों की स्कूल फीस भरने के लिए चलाया जाएगा अभियान। प्रदेश में किसान आंदोलन जारी, कांग्रेस ने शांतिपूर्ण प्रदर्शन के दमन का आरोप लगाया। और प्रदेश में 19 सूत्रीय मांगों को लेकर वनकर्मियों की हड़ताल जारी। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचार का ये बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।